Hello and welcome friends, आज की ये विडियो टेली प्राइम की है और आज के इस विडियो में कंसाइनी को लेकर बात करेंगे हम ये कंसाइनी क्या होता है अब देखिए ये कंपणी हमारे पास है पहले से पनी हुई अजय एंडसांस कंपणी का नाम है आप पहली एंट्री इसमें हम पास कर एंटरफेस किया यहां पर आएगा क्रेडिटर पार्टी का लेजर तो एक पहले से क्रेडिटर पार्टी मैंने बना रखता है आपको जरुवत है तो यहां पर जाएए और अगर कोई और भी क्रेडिटर पार्टी हो तो आप उसे भी बना लीजिए जैसे मैं यहां पर पु कैसे कर सकते हैं जब print करेंगे न तो consign me भी print हो करा जाएगा तो यह problem बहुत लोगों को आती है और consign कैसे हम आउफ करेंगे वो देखेंगे तो यहां Sunday regulator कर देता हूं और यह Sunday regulator हो गयाzem libraries किया यह सारा purchase account क्या ले जा रहा जाएगा आपने नहीं बनाया तो आप बना लीजिए और फिर यहाँ पर वो products आएंगे जो products like information technology की book है तो उसकी खरीद rate जो है 800 रुपए है ठीक है और 8 किताबे हम खरीद रहे हैं 800 रुपए की तो इसके इसाब से यहाँ 6400 रुपए आगया है आप देख सकते हैं ठीक है इसके बाद cgst sgst जो लगाना है यहाँ पे आप लगा दीजिए sgst अब करेंगे तो यह देखिए cgst sgst भी लगा दीजिए हमने enterprise किया और यहाँ पर चाहे तो narration भी डाल सकते हैं फिलाल मैं इसको छोड़ता हूँ consigne यानि कि same वही चीज़ दुबारा print होकर आ रही है यानि consigne हमें नहीं चाहिए उपर तो company का नाम हई है तो फिर consigne क्यों दें तो यह दिक्कत आ रही है और इस दिक्कत को solve करने के लिए अभी solve हो जाएगा बस देखते जाएए आप configure पे जाएए ठीक है यह configure जो दिख रह देखे इसमें कहीं consigne आ रहा है show more पे click कर दीजे यहाँ पे नीचे देख सकते हैं so consigne detail आ रहा है तो यह yes है तो इस पे double click कर दीजे यह no हो जाएगा तो बस आपका काम हो गया control है प्रेस कर दीजे अब इसका preview देखते है तो अब जब preview देखेंगे तो यहाँ consigne नहीं ठीक है और यहाँ पर एकठो मैंने दे दिया है हमारे एक student है उन्हें यह लगा दिया है इस company में इसको अगर आप हटाना चाहते है इसके जगा tax invoice या कुछ ऐसा देना चाहते है तो यह भी आप कर सकते हैं बड़े ही आसानी के साथ तो यह कैसे करेंगे इसके लिए भी यहा माहा का लिख रखा है मैंने यहाँ पर चले जाईए और यहाँ टाइटल चेंज कर देजी यहाँ पर मैं कर देता हूं tax invoice ठीक है और एंटर प्रेस कर दिया है सब्टाइटल कुछ नहीं देंगे और यहाँ control ए प्रेस कर लेते हैं यह accept हो गया control ए अब देखते हैं इसका preview त तो सारी चीजें I hope कि इससे confusion clear हो जाएगा आपका कि यह consigny detail हो गड़ा यह सब off-off करना है तो कैसे करना है अगर वीडियो अच्छी लगए तुछे share कर सकते हैं thank you for watching this video